अजमेर जिले में तेजी से बढ़ रही COVID-19 मामलों पर लगाम लगाने के लिए जिला प्रशासंद वारा घर-घर सवे का काम तेजी से किया जा रहा है। सवे के दूसरे चरण में जिले में एक लाग से अधिक घरों तक विभाग के अधिकारी कर्मचारी पहुँच चुके हैं और इस दौरान करीब 7000 सर्दी जुखाम, बुखार, खांसी के पीरित मरीज पाई गए हैं जिन्हें पर्याप्त दवाएं उपलब्द कराई गई हैं और उनसे अपील की गई है कि वह इस महामारी के दोरान बाहर ना निकले जिससे कि अपने लोग पर रेशान ना हो। कोरोना के विरुद जो एक पर से युद्ध चल रहा है उसका एक मेटपॉन पार्ट है डोर टू डोर सर्वे जिसके माद्यम से गरगर सर्वे करके और जो भी आईलाई लक्षनों वाले पेसेंट्स हैं जिनको खासी है जो काम है बुखार है जो भी कोरोना के लक्षन है तो जिनको भी फ्लू के कोई भी किसी तरह के लक्षन है उन वेक्टियों का चिन्नी करण इसके माद्यम से किया जा रहा है और मेडिकल किट उनके घर पे प्रोवाइड किया जा रहा है उनको दिया जा रहा है और उनको ये सला दी जा रही है कि आप दवाई के लिए बार नहीं निकले और जब भी आपको आवशकता हो तो समन्दित बिये लोगो एनम को या जो पास की डिस्पेंस दी है उस्पिटल है उस पर आप फोन कर दे तो आपके पास दवा पहुंच जाएगी आप दवा लेने की लिए अस्पिताल जाता है या किसी चिकैस्फट के पास जाता है तो वह और कई विक्तियों को संक्रमित कर सकता है तो इस सर्वे का और मेडिकल की ट्वित्रन का मुख्य उद्देश यही है कि जो भी व्यक्ति संक्रमित है वहाँ घर में ही रहे बाहर नहीं निकले ताकि संक्रमन को फेलने से दोका जा सके इसके साथ ही साथ उनको प्रोनिंग के समन में समझा जारा है टीम द्वारा कि प्रोनिंग जो एक्सरसाइज है उससे ऑक्सिजन का लेवल बढ़ जाता है और मरीज को ऑक्सिजन सिलेनर के आउशिक्ता नहीं रहती एसा प्रू हो चुका है कई डॉक्टर्स ने भी एसा कहा है कि उन्होंने बिना उक्सिजन और बिना रेमडी सिवीर लोगों का क्यों प्रोनिंग के थ्रू ऑक्सिजन लेवल में सुधार करके और उनको ठीक कर दिया है तो इस प्रोनिंग के बारे में भी सभी को अच्छी आफिलगा से समझाए जा रहा है और जिस घर में कोई बिमार व्रक्ति नहीं है उनको भी भी बिमारी के बिमारी के लग्शन आते हैं तो वो भी सबंदित ¡या ए एनंधैं या ऑस्पिटल को सुचित करते अब तक एक चरण पूरा हो चुका है, एक बार सभी गरों में जा चुके हैं, और दूसरे चरण में एक लाग से अधिक गरों तक ये टीमें पहुँच चुकी है, और इस सर्वे का कारे अभी जाई है, ये दो-तीन दिन में इस कारे को पूर्ण कर लिया जाएगा, पिछले चरण में पास दिन में सर्वे पूरा हुए था, जो की पूरे जिले में चला था, और ये भी पूरे जिले में चल रहा है, और दो-तीन दिन में ये सर्वे का कारे अभी पूर्ण कर लिया जाएगा,